वक्त हमें रामपुर के सदर विधान सभाशेत्र में काशी राम कॉलोनी हैं यहाँ पर महिलाएं हैं हिंदू भी हैं मुस्लिम भी हैं और हम जानेंगे कि इस बार ये लोग किस पर विश्वास कर रही हो और किसे जिताएंगी सपोर्ट क्यूं कर रही हैं इन मुद्दों पर यहाँ जो लोग हैं उन से पहले आपसे ही शुरुवात करेंगे तो कि अपने बात सबसे पहले गापको कर बोला भी तो बताइए इस बार आप ने क्या मन बनाए दूल आपको राशन कार्ड नहीं बना है, लेकिन जिनको राशन मिल रहा है, आप उनसे खुश हैं, और इसलिए आप उसे लाना चाहते हैं जो राशन दे रहा है, तो आपको क्या लगता है, यहां से आकाश, रकसेना जी बिखड़े हुए हैं, आजम खाबी जेल से चुनाव रहे हैं क्या नाम है आपका फाहिमा तो क्यों को या भाजपा बोले या फिर आकाश जी यहां से खड़ेंगे आकाश अक्षिना जी क्यों आप उनको सपोर्ट कर रही है राशन कहीं मुद्ध है यह कुछ और भी है मैला शुरक्षक हैं बहुत मुद्ध हैं कौन कौन बहुत यहां पर देखा जाए तो आधी से जादा तो सॉल्फ हो चुकी है और जो आगे होगा वो भी अच्छा ही होगा बेतरी होगा अकाउंट में पेसे आ रहे हैं जीरो खाते में आ रहे हैं अब यह बन रहा है यह भी आ रहा है आगी से फिर धाई-धाई लाक रुपिया दिया अच्छी फेका है आज तक किसी के साथ भला निकारा कि आगे बढ़ गिया आगे पढ़ लिया बच्चा तो वह से आगे निकल जागा लेकिन इसमें तो नहीं है पढ़ाई की सबसे पहले मारा मार हो रही है चोड़ा बच्चा है परिशान है घरीब है तो वह पहले पढ़े आगे से जो कुछ ऐसे सुबाएं भी निकली है कि फीजे भी कम हो जाएंगी तो होगा नहीं होगा भविश्य अच्छा लेकिन ये कहा जाता है कि आजम खां को जो मुस्लिम है वो वोट करता है आप भी एक मुस्लिम है और आप ये बोल रही है कि उन्होंने मारे रोजगार छीन लिये सिक्षा पर ध्यान नहीं दिया तो आजम को इतना आप रगी हम बूरा बीनी बोलनना विस्टे लेकिन उन्हों कुछ बैतर भी नहीं करा एक दूनिया आपने जानती कि उन्होंने रोजगार नहीं दिया और आप इसलोगार थो इसने दिनी Caitlin का योगी को देंगे तो योगी से आप क्या उमीद करती है यह उमीद करते हैं कि हमारा भविश्य है और उका है जो गरीब लोग है उनके नियां आगे जिंदीगी बैतर हो जाएगी अच्छी हो जाएगी वह अच्छा कुछ लाएंगे बदलाओ अच्छा आजम खां अगर आज और हमारा बोलना है उनसे फर्ज हाँ थोड़ा ही देंगे लेकिन इस को लिए का है यदो बहुत बद्ल यह कैनके तो बहुत हैपने तैंद विघ बताईये क्या जास में अब फॉल नाअबराओ परषानि उठा रहा है और हमें राशन मिल रहा है बस यहां पर खताव हम्हाइज नाइए जा जा रहें हमारी तो सभी वेंगों के तुरफ से हैंगे यह हैं चेक-इं बंद हो जाता तरह Kaiser तो शारो कोई जाया है, में बहुत बहुत का भाट यह झाया है, तो यहां बहुत से हथ बहुत से हथ 200 तीन sot का, 400 बढ़ आना चाहिए, अब एक बात बताईए, इनसान के सकमाने का जरिया तो हैनी जब से लोकडाउन लगा है अब हर महीने 15 सो का बिल आ रहा है तो बताएं गरीब जन तक कैसे करेगी जमा इस लिए हम यह कह रहा है इन भेहनों के तरफ से कि यहां का बिल काम होना चाहिए बहुत से बहुत हाद तीन चार सो रुपे का होना चाहिए हमारी हमारे जब आप करेंगे अगर पती ने मना कर दिया फिर आप क्या करेंगी तो फिर पती करेंगे जो पती करेंगे जो इंसान दो रोडी खाता है उसे सही गलत पता होता है कि हमें क्या करना है क्या नहीं करना है विए पैसे कि आपने बोला की बहने तो उन्हों सब्सक्राइब कोई कुछ भी हम तो करेंगे तो उनके बात उसे लग गया भी उनकी पती भी अगर मना करेंगे तो नहीं मानेंगी नहीं है नहीं है नहीं की बात मानेंगी पती की नहीं मानेंगी पती को छोड़ देंगी क्योंकि वह बड़ी बहन है पुनम सागर मेरा नाम मैं काशी राम कलोनी में ही रहती हूं आज योगी सरकार में इतना काम बना है आगे चलके भगान की दुआ से और तरक्की बढ़ेगी अभी तो हमें थोड़ी आगे योगी जी आज हम योगी जी के साथ खड़े होंगे साइद योगी जी अच्छे यह बताइए यह तो हो गया जैसे कि आप योगी जी योगी जी करें यहां का जो कंडिडेट हैं आकास जी उनके बारे में आप लोगों की क्या रहा है आकास भाया हमारे लिए किर भाई साब हैं उन्हें तो नंगा करके मारा ता जिल में उन्होंने करा क्या उन्होंने तूती अपनी बुलाई आप तुम्हें जो आप उखाड़ना है आप उखाड़ के देखो आप बताइए यह तो बताइए वोट किसे कर रहे हैं आप वोट मोधी जी को देंगे पस अ पर चेर लगा के बैठी में आप बताइए बस कमल पर मोर लगाएंगे सब को यह कहेंगे दो बार महीने में राशन मिलता है उव जो पहिंडरें को साय चंप कमल पर लगाएंगे यहां पर मौश्ली चो लोग है कमल पर ही डालेंगे और सपा वपा पर कोई है जो सपा या साइकल वगेरा है यहां सबकी उमीद तूट सुकी है सबसे बस अब योगी ही जी दिखाई दे रहे हैं और कोई नहीं है अच्छा यह आ रहे हैं आप लोगों के पास भी आप यहां पर आकर बैठ गई अब यहां पर बोलने वाले मुझे मिल ली रहे हैं इसलिए मुझे आपके पास फिर से आना पड़ा अब यह बताई आप यहां से जो लोग खड़े हुए नावेद मिया भी खड़े हुए हैं आजम खा जेल से खड़े हुए जैसे कि मैंने आपके पहले भी सवाल पूछा था और इधर आकाश जी भी है बीजेपी से तो आपको क्या लगता है कौन जो उमीद्वार है वो बेहतर है लेकिन जो भी खड़ा हुआ है योगी और मोधी जी की तरफ से वो जीते जो योगी और मोधी उनके सर पे चाता आई गाउं में जाके देखो कि बहुत ऐसी सुविदाएं जो लोगों को मिली हैं वो चाहे हिंदू हो चाहे हो मुसलिम हो कोई सी भी कास्ट हो उन्हें वो चीज मिली है और रामपूर के अंदर रामपूर जैसा शेहर है इसमें भी बहुत से लोगडाउन लगा तो पहले महीने पर राशन मिलता था इन लोगों को अब महीने में दो बार मिल ली है तो यह क्या कम बड़ी बात ही सोचो जो थाली में रोटी देता है ना उसी की वेलू होती है इंसान पेट से जाद है ना किसी चीज को जूरूरत नहीं समझता है उसका पेड़ भर आए ना तो वो रोट पे भी बेड़ जाएगा चट हो या नहीं हो पेट में रोटी होना जरूरी होती है इनसान के और यह चीजे उस इनसान ने करेंगे भोसी ऐसी चीज़े हैं मैं तुम आपको क्या गिना हूं कि जो वाकी बात है कि कि हर कोई नहीं कर पाता जो उसने करे मोदी ने भी और योगी इसलिए फुल सपोर्ट मुसल्मान की जहां तक हमारी है हम तो यही चाहेंगे जो हमारे साथ हैं हमारे घर वाले हैं हमारे बाहर वाले हमारे मिलने जुनने वाले हैं कि उन्हीं को बोट दो मुसल्मानों का जो भरोसा है वो योगी और मोदी पर जी और ये भरोसा इसलिए बना है क्योंकि उन्होंने आपके लिए काम करें मदद करें मदद करें अब भी हम यह जानमर पाल लेंगे न और उसको पेड़ भर के रोटी नहीं दें तो हमाई तरफ नहीं बुड़ेगा और उसे पेड़ भर के रोटी देंगे ना तो हमाई तरफ ही आगए और किसी की तरफ क्यों नहीं जाएगा आजम खाने रोट बनवाए स्कूल बनवाए विकास उन्होंने कहा कि हमने विकास किया है तो उनके तरफ क्यों है अच्छा एक बदता हूंनोंने बनवाए भोसी इसी सुविदेकारी है ऐसे स्कूलों में क्या गरीब इंसान के बच्चे पढ़ सकते हैं मेरे बच्चे पढ़ सकते हैं आप बताईए मेरे पास पाज बच्चे हैं सुनना और एक लड़की मेरी विकलान है मैं अपने बच्चों को मेरे बच्चों बहुत जहन में पढ़ने में मजबूर हूँ लेकिन आने वाले टेम में ये जीतेंगे तो ये कुछ ऐसी सुवेदा निकालेंगे जो खरीबों के बच्चे कम पेसों में पाड़े अब हमारे दिल का अर्मान है हमारा बच्चा बड़ी स्कूल में पड़े बड़ा आदमी बने हम नहीं कर पा रहे हैं क् में इसा थो भविश है वहास कुछ रखर आएगा जो हम इने कुछ बना सकते हमारे दिल और हम अपने बच्चों कुछ बना यह अज आज हम तो क्या करेंगाइगे स्कूल भी बनाएंगे सबके भी बना देंगे सबकों से हमारा गुलह तो नहीं होगा और एक बात बता को ग गरीबूः को भी देखो घरीबूब हो पहले तुमारी जिम्मेदारी हय यग तुम एक बोर्डद सोभेर के Mmm जाड़ के दिना है सूराज को किता कोरा दांता दो cinn Aram Pumutu बने चाहि की दिन तुम यह देख नॉत है और रोसा ने नी तो किसी को भी दे दो कोई हाथ जोड के कोई हम किसी से कोई बोलेंगे नहीं तुम उन्हीं को दो, इंसान का खुद अपना मन टटोलेगा तो जरूर आगे बढ़ेगा. और आपने अपना मन टटोल लिया, लेकिन टटोल लिया, हमें देना होना, हमें दुनिया से मतलब नहीं है, हमें जो सही लग रही है हम वो ही करेंगे जो हमें सही लगेगा ना हम वो ही करेंगे जो आपको सही लगेगा हाँ और हम दूसरों से भी यही बोलेंगे कि तुम सोचो भालो फिर तुमें सही लगे तो तुम देव से बोलेंगे एक मäre परसनल सवाल आपसे है। जैसे कि मैने यहाँ पर बहुत लोगों से बात की। तो ज्यादतन हिंदु महिलाय थी। आप भी मुस्लिम महिलायें थी तो वो बोल नहीं रही थी। लेकिन आप आगे आकर बोल रही है। तो जैसे ये बाकी जो मुस्लिम महिलाए हैं वो बोलना क्यों नहीं चाहते हैं? मेरी बास सुनो यहां पर तुम लेकाईयो मेक सब यह वोलेंगे हमारे लाइट के बिल जाद आ रहे हैं पेपले ने खराब हैं हमारे बिल्डिंगे खराब हैं तो जम तुम एक सई इंसान को जिता होगी जबी तो सब कुछ सई होगा मसला जबी सई होगा पहले बोलने से किसी को नहीं बोल सकते हैं वो मुझे उन से कोई मतलब नहीं है मुझे अपनी आप से मतलब हैं कौन किसके बारे में क्या सोचता है हमें उससे मतलब नहीं हमें क्या सोचना है हमें क्या बेतर है हमें लग रही हम वो करेंगे अच्छा आप मुसलिम हैं आपने जैसे पर परसनल हो गया पर अभी इस पे ने बड़ा चाया हुआ है केरल और तमिलनाडू में भी केरल ने बैन किया तो तमिलनाडू सरकार ने किया तो उन पर सवाल खड़े हो रहे हैं बड़ा मुद्दा बनाया जा रहा है तो आप क्या समझती है कि हर्ग किसी को पहनना चाहिए या अपनी अपनी मर सिंहा होनी चाहिए और फक्रणों यो यहती जिक पर फिर झालने लड़कियों को बाहर ने निकलने देते तए बुर खगानी तो एस तरीके से मर रही हैं यह नहीं नियुम रही है तो अच-बुआ यह तो बच्ची यह ऑनLo Cross theerten को शाहिए Om pregnant शारोंग जा रहे हैं दूसरों के क्या फाएदा तो आपको क्या लगता है कि कैसे नॉर्मल रहना चाहिए इसमें नॉर्मल लेना चाहिए रियल जिंदीगी जीनाचाई जो आज कर देंप पहे और हो रत की नजरों में शरम होना चाहिए यह बुरुखे से कुछ नहीं होता आगे बढ़ना चाहिए लड़की को पहले ही आगे बढ़ना चाहिए अब से बात करके ना बहुत अच्छा लगा जैसे कि आपकी जो सोच थी मैंने देखा कि एते हैं आप मौखर होकर बोल रहे हैं तो यह सब चीज़े आपके पहले से थी या आप भी कुल सहलूर आपकी जैसे पांच बच्छे हैं तो उनको आप क्या बनाना चाहती है एक को डॉक्टर पता नहीं बन पाएगी नहीं बन पाएगी हाला तो नहीं है नर्स बना दिया है लेकिन डॉक्टर बनाने का सपना है पता नहीं क्या हला साथ देंगे नहीं देंगे मेरे भाकी तो देखा जाएगा एक लड़का है पढ़ाई उसकी खतम हो गई पैसे नहीं तो इसलिए उसे टेक्टर चलाने पर लगा दिया दोल बच्चे हैं एक लड़की चलती नहीं है अब देखो योगी और मोदी जी क्या गड़ते हैं गरीबों के नहीं यह यास उमीद है बस मैखता ही है मैं चाहिए बहुत धन्यवाद आपका अच्छे से बात किया और भी बा अपना मन तो बता देती है लेकिन बाकी जो चीजें है वो उसी जब वक्त आता है तब ही करती है दादी जी आप बताईए क्या नाम है आपका द्रोपती अच्छा इस बार किसको वोट करने चारे हैं आप हम तो फूल को देंगे क्यों फूल ने ऐसा क्या किया है फूल ने तो उसका आदा करें दादी जी आप बताईए आप बताईए आप बताईए दादी जी आप बताईए किसको वोट करेंगे अब आप शर्मा क्यों रही है शर्मा क्यों पूल को अच्छा आप बताईए वो माफ हो जावा है अच्छा बिजली का बिल माफ करने की बात करें आ सीधी बात नो बक्वास